नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। हम सभी को ना तीखा खाना पसंद है बहुत ही, क्योंकि चाहे वो पानी पूरी हो या फिर कोई पराठे हो, स्पाइसी तो हम खाना पसंद ही करते हैं। तो मैंने सोचा आज हम बनाते हैं हरी मिर्ची की आइसक्रीम। ये बहुत ही टेस्टी लगती है, सुनने में आपको अजीब लग रही होगी पर ये काफ़ी बढ़िया लगती है। उसके लिए एक बर्तन ले लेना है और यहाँ पर मैंने एक व्हिपिंग क्रीम का पैकेट ले लिया। आप कोई भी कंपनी का ले सकते हैं, मार्केट में काफ़ी आसानी से मिल जाता है। कि मैं पूरा पैकेट इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि मुझे बाकी सारी रेसिपीज़ में भी डालना है, पर सिर्फ अब अगर आप आइसक्रीम बना रहे हैं तो उसके लिए सिर्फ आपको एक कप ही चाहिए। इसे ब्लेंडर से कीजिए, इलेक्ट्रिक बीटर से। काफ़ी घरों पर इलेक्ट्रिक बीटर नहीं होता, इसलिए मैंने ब्लेंडर से आपको बताया। ब्लेंडर से तीन से चार मिनट में हो जाएगी, सॉफ्ट पीक्स आने तक आपको करनी है, और इलेक्ट्रिक बीटर से दो से तीन मिनट में हो जाएगी। तो सॉफ्ट पीक्स यानी कि जैसे हम केक के लिए व्हिपिंग क्रीम करते हैं वैसी बिल्कुल भी नहीं करनी है। इस तरह से सॉफ्ट पीक्स यानी कि जब आप ब्लेंडर से व्हिपिंग क्रीम को उठाए तो ये नीचे आसानी से गिर रही है, ऐसी होनी चाहिए। अब हम बनाएँगे हरी मिर्ची का जैम, क्योंकि हम हरी मिर्ची को डायरेक्ट तो नहीं डाल सकते, इसके अंदर चीनी वीनी डालकर हमें पकाना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैंने एक कप कटी हुई हरी मिर्ची ले ली, एकदम ताज़ी लीजिएगा। इसे मिक्सर जार में डाल देना है, पानी वगैरह कुछ नहीं डालना है, इसे ढककर दरदरा पीसना है। एकदम पूरा पेस्ट नहीं बनाएगा, हल्का सा दरदरा रखिएगा। अब इसे गैस को ऑन कर लिया और पैन रख दिया। इसके अंदर ये दरदरी पीसी हुई हरी मिर्ची डाल देंगे और इसी के साथ आधा कप जितनी चीनी डाल रही हूँ। अब इसके अंदर चीनी थोड़ी सी ज़्यादा डालनी है, क्योंकि आप इतनी चीनी डालेंगे ना उसके बाद भी हरी मिर्ची की जो तिखास है वो कम नहीं होगी, तो वो इसलिए आधा कप जितनी मैंने डाली है। आप चाहें तो इसे कम डाल सकते हैं अगर आपको हरी मिर्ची ज़्यादा खाना पसंद है, स्पाइसी आप ज़्यादा खाते हैं तो। एक चौथाई कप जितना पानी डालेंगे और एक चौथाई चम्मच दालचीनी का पाउडर मैं डाल रही हूँ और लगातार चलाते हुए इसे हमें पकाना है तीन से चार मिनट तक। और सच्ची में ये हरी मिर्ची का जो जैम है इतना बढ़िया लगता है, ब्रेड पर लगा कर खाएं, रोटी पर, पराठों के साथ, इतना टेस्टी लगता है ना, हल्का सा मीठा तीखा, तो बहुत ही बढ़िया लगता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन से चार मिनट हो गए और ये जैम बनकर तैयार है। तो इसे ब्रेड पर लगा कर खाएं पराठों के साथ, वो नमक वाला पराठा होता है ना उसके साथ तो ये बहुत ही बढ़िया लगता है। पर जैसे कि इसकी आइसक्रीम बनाने के लिए वो ज़्यादा मैंने जो व्हिपिंग क्रीम करके रख दी ना उसमें से मैंने एक कप जितनी ही ली है। इसके अंदर ये हरी मिर्ची का जैम डाल देना है एक से दो चम्मच जितना, और थोड़ा सा ग्रीन फूड कलर डाल रही हूँ पाउडर फॉर्म वाला, आप चाहे तो जेल फूड कलर भी डाल सकते हैं। अच्छे से मिला लेना है ताकि थोड़ी सी लगनी चाहिए, फूड कलर डालना है तो आप डालें वरना कोई बात नहीं। पर फूड कलर डालने से क्या लगेगा, ऐसा लगेगा कि हरी मिर्ची की आइसक्रीम है। अब कोई भी डब्बे में एयर टाइट कंटेनर में से डालकर छः से सात घंटे ओवरनाइट इसे फ्रीज़ कर लीजिए। तो यहाँ पर मैंने इसे ओवरनाइट रखा था और आइसक्रीम देख सकते हैं अच्छे से सेट हो गई है। और ये आपको लग रहा होगा कि ज़्यादा तीखी होती है, पर ऐसा नहीं होता है, हल्की सी तीखी होती है पर बहुत ही टेस्टी लगती है। और जितना हो सके हरी मिर्ची को दरदरा पीसे और लीजिए तैयार है हरी मिर्ची की आइसक्रीम। इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट्स में बताएं आपको रेसिपी कैसे लगी। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.